देखिए यहाँ Tintern Abbey ये एक पोयम है और यहाँ देखिए लिखा गया है इसका पहला नंबर फुल टाइटल नेम ये है, lines composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the books of the Wye of the river Wye. ये वाई डब्ल्यू आई ई ये एक रिवर है, ड्यूरिंग अ टूर, ये पूरा इसका फुल टाइटल नेम है। जैसे Tintern Abbey क्या है, शॉर्ट नेम है, और इसका अगर पूरा टाइटल नेम की बात किया जाए तो ये lines composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the banks of the river Wye during a tour. ये समझ में आया इतना?
हम्म हम्म।
ये इसका फुल टाइटल नेम है। और इसको first published in Lyrical Ballads in 1798, means first time इसको पब्लिश किया गया लिरिकल बैलेड्स में। अब बैलेड्स क्या होता है, एक तरह से ये पोएम का कलेक्शन होता है, मतलब जहाँ पर जैसे छोटे, हाँ वर्ड्सवर्थ ने या कई सारे, मतलब ज़रूर नहीं कि विलियम वर्ड्सवर्थ ही यूज किए हैं, कई सारे लोग एक बैलेड्स में अपनी पोएम को पब्लिश करवाते हैं।
हाँ जिसमें वर्ड्सवर्थ में हाँ हाँ।
तो इन्होंने लिरिकल बैलेड्स में इसको मतलब पब्लिश करवाया करवाया सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में पहली बार इसको पब्लिश करवाया गया। दो पॉइंट क्लियर है ना?
यस।
हाँ देखो ये फैक्चुअल डेटा वाला ज़रूर याद रखना, क्योंकि बाकी सब तो बनाया जा सकता है फैक्चुअल, इसलिए मैंने फैक्चुअल डेटा खासकर पॉइंट वाइज करके लिखा है। जैसे यहाँ पहला तो एक फुल टाइटल नेम ये रेफरेंस में डाल सकते हैं, जैसे रेफरेंस में लिखना हो तो these lines have been taken from the Tintern Abbey composed by Matthew Arnold, that's full title name, lines composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the banks of the river Wye during a tour, ये पूरा टाइटल नेम है। फिर इसके बाद में who is इसी में ऐड कर दो, that is published firstly in the Lyrical Ballads of Wordsworth in 1798, ये पूरा बढ़िया तैयार हो जाएगा। फिर यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है, ये कब लिखे थे, मतलब ये लिखने की इसके पीछे थोड़ा सा बैकग्राउंड क्या है, कहानी क्या है। Wordsworth visited first time Tintern Abbey in 1793 along with his sister Dorothy. देखिए वर्ड्सवर्थ यहाँ पर Tintern Abbey एक जगह है जो कि वाई रिवर से 10 किलोमीटर दूर है, मतलब ये थोड़ा पहाड़ी पर है, मतलब ऊंचे स्थान पर, हिल पर है, समझ रहे हैं ना। तो वहाँ पर ये गए थे सत्रह सौ तिरानबे ईस्वी में गए थे, जबकि ये पोएम लिखा गया सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में, लेकिन ये पाँच साल पहले गए थे अपनी सिस्टर डोरोथी के साथ में गए थे।
हम्म हम्म। हम्म।
अच्छा रीज़न क्या था, इनकी सिस्टर जो डोरोथी थी ये इंसैनिटी वाला इनको बीमारी था, मतलब थोड़ा पागलपन पागलपन का दौरा दौरा वगैरह रहता था, तो ये सिस्टर को जैसे नए नए जगह पर घुमाने जाते थे और थोड़ा वर्ड्सवर्थ नेचर के लवर हैं भी, इनको कहा भी जाता है लब लवर ऑफ नेचर।
तो ये वहाँ पर गए थे, पाँच साल पहले गए थे। फिर क्या हुआ, यहाँ जब वहाँ पर गए थे तो his sister and he were filled with great joy, rocks, hills, woods fascinated him. तो उसकी सिस्टर को और इनको, मतलब ये दोनों जो हैं वहाँ टिंटर्न अवे की जो टिंटर्न अवे में जो हिल्स थे, जो रॉक्स थे या जो वुड्स थे, वहाँ के जंगल थे, पहाड़ थे, पर्वत थे, इन सबने इनको बहुत ज़्यादा मोहित किया और बहुत ज़्यादा आनंद किया था। जैसे ये लोग बहुत ज़्यादा खुश महसूस किए थे। और जब ऐसा हुआ था तो पाँच साल बाद ये फिर जाते हैं। यहाँ लिखा है five years later they again visited the river Wye with his sister Dorothy on the thirteenth July seventeen ninety eight.
Dorothy seventy
ये देखो पाँच साल बाद फिर ये जो है अपनी बहन डोरोथी के साथ में इस रिवर वाई को विजिटेड करने जाते हैं। अब जैसे रिवर वाई से ही ये मतलब टिंटर्न अवे दस किलोमीटर दूर था लगभग, तो वहाँ पर ये फिर से जाते हैं, घूमने जाते हैं तेरह जुलाई सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी को। और इस बार क्या होता है, this time there came a sea change in Wordsworth attitude towards nature. इस बार मतलब वर्ड्सवर्थ के जो नेचर के प्रति जो पहले नज़रिया था, जैसे पहले जब फर्स्ट टाइम गए थे तो बहुत ज़्यादा आनंदित हुए थे। वैसे भी कहीं अगर फर्स्ट टाइम जाओ या किसी इंसान से अगर पहली बार मिलो तो लोगों को एक मतलब अच्छा फील होता है, अलग टाइप का फील होता है। लेकिन जब बार बार उसी इंसान से मिलने लगो या बार बार किसी प्लेस पर जाने लगो तो वो प्लेस एक तरह से अमन जैसे मेहमान टाइप हो जाता है कि हाँ ठीक है भैया पानी रखा है खुद ही पी लो। तो वही इनके मतलब बताया गया कि जब ये दोबारा गए थे तो इनको नेचर के प्रति वर्ड्सवर्थ का थोड़ा सा रवैया चेंज हो गया था और इसलिए इन्होंने इस पोएम को लिखा। और इस पोएम का फुल टाइटल नेम क्या है, lines composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the banks of the Wye during a tour. Next देखिए, it is a poem of self disclosures. और ये देखो ये जो पोएम है ये एक सेल्फ डिस्क्लोजर टाइप की पोएम है। जैसे डिस्क्लोज का मतलब एक तरह से खुद में मतलब काम करना, खुद पर काम करना कि हाँ जैसे अभी हम लोग अगर खुद पर काम करें तो अभी हाई स्कूल इंटर में पढ़ने का एक अलग जज्बा रहता था, लेकिन अब धीरे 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 वो चीज़ें कम होती जाती हैं। तो वही चीज़, ये पोएम जो एक सेल्फ डिस्क्लोजर है जिनमें poet himself declares his change in his feelings and attitude towards nature, जिसमें जो पोएट हैं, जो कवि हैं, वो नेचर के प्रति जो उनका रवैया, नेचर के प्रति जो एटीट्यूड या नेचर के प्रति जो फीलिंग्स हैं जो चेंज हो गई हैं, वो खुद बताते हैं कि जब मैं पाँच साल पहले यहाँ पर आया था तो नेचर मुझे अलग अच्छा लग रहा था, यहाँ के हिल्स, यहाँ के रॉक्स मुझे अलग तरीके से फैसिनेट कर रहे थे, मतलब एक तरह से लुभा रहे थे, है ना। जैसे अभी ऐसे इसको समझ लो, जैसे मान लो कोई लड़की अगर पहली बार अगर कोई फालन इन लव होता है तो एक अलग रहता है, लेकिन धीरे धीरे क्या होता है फिर लोगों को ऐसे बेकार लगने। सेम केस ये बता रहे हैं कि नेचर के प्रति जो अब हमारा जो चेंजनेस, जो फीलिंग्स में या एटीट्यूड में जो चेंज हो गया है, उस चीज़ को पोएट इस कविता के थ्रू खुद बताते हैं। और इसलिए इसे कहा गया है कि Tintern Abbey is a poem of self disclosures, ये एक सेल्फ डिस्क्लोजर वाली पोएम है। फिर है it was composed not above but below the Tintern Abbey. अब जैसे देखो यहाँ अगर फुल टाइटल में देखा जाए तो यहाँ पर लिखा है लाइंस कंपोज्ड, चलो ठीक है, इसका मतलब ये हो गया ये सारी लाइन कंपोज मीन्स लिखी गई हैं। आप फ्यू माइल्स मतलब कुछ दूर, माइल्स अब देखो एक मील में होता है सोलह सौ किलो, सोलह सौ मीटर होता है, तो ये कह रहे हैं कुछ मील दूर है ना, अबव टिंटर्न अबे, टिंटर्न अबे के ऊपर से, on revisiting the banks of the Wye, जब ये दोबारा मतलब वाई रिवर, वाई रिवर के किनारे जब दोबारा रिविजिट करने गए थे एक टूर के दौरान, ये तब का है। वही यहाँ कहा जा रहा है it was not, it was composed not above, मतलब ये ऊपर की तरफ कंपोज नहीं की गई, but below the Tintern Abbey, बल्कि टिंटर्न अबे के नीचे, मतलब टिंटर्न अबे के नीचे, अ, वहाँ के रॉक्स, वहाँ के जो है नेचर, इन सब की ब्यूटी सुंदरता को बताया गया है, जबकि ऊपर की बात नहीं की गई है, क्योंकि टिंटर्न अबे एक तरह से भाई दूर है। तो वही चीज़ है कि मतलब यहाँ पोएम के टाइटल पर ना जाकर देखा जाए तो पोएम के टाइटल में जाएंगे तो यही सेंस निकलता है टिंटर्न अवे के ऊपर की है, लेकिन ये एक्चुअली नीचे का, but below the Tintern Abbey. अब यहाँ पर देखिए एक यहाँ पैसेज है, five years have passed, five summers with the length of long winters, and again I hear these waters rolling from mountain springs with a soft inland murmur once again. अब जैसे देखो पहली बार ये वर्ड्सवर्थ सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में गए थे, फिर पाँच साल बाद तेरह जुलाई सत्रह सौ अट्ठानवे में, तो वही कह रहे हैं फाइव ईयर्स है पास्ट, पाँच साल बीत गए हैं, फाइव समर्स पाँच गर्मियाँ बीत गई हैं, with length of long winters पाँच सर्दियों की रातें बीत गई, अर्थात पाँच लंबी सर्दियाँ बीत गई। लंबी सर्दियाँ इसलिए कहा गया क्योंकि सर्दियों में लोगों का दिन बीतता नहीं है। जैसे क्या होता है सर्दियों में बहुत खास काम नहीं रहता, लोग बिस्तर में पड़े रहते हैं, तो सर्दियों वाला जो दिन होता है मतलब ऐसे लोगों को लगता है बहुत लंबा समय है, लेकिन वही गर्मी वाला दिन फुर्र से मतलब पता ही नहीं चलता कहाँ गया क्या नहीं। And again I hear these waters, और ये कहते हैं जब मैं पाँच साल बाद आया हूँ तो मैं फिर से इन वाटर्स मतलब एक तरह से जो पानी की कल कल करती हुई आवाज़ों को सुनता हूँ। Rolling from mountain springs with a soft inland murmur, जो कि माउंटेन के स्प्रिंग से मीन्स माउंटेन की चोटी से रोल करते हुए, मतलब एक तरह से झरने के रूप में गिरता है और मरमरिंग साउंड करता है। मरमरिंग साउंड का मतलब जैसे जब पानी कल कल की आवाज़ें जो करती हैं और जो नेचर वहाँ पर जो हवाएँ चलती हैं वो सब एक अजीब तरह की आवाज़ मतलब मरमरिंग टाइप की आवाज़ निकालती हैं। तो ये है। अब देखिए ये तो यहाँ पर एक दो तीन चार, चार लाइन है आपका। अब यहाँ पर देखिए इसका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट कैसे लिखा जाएगा। रेफरेंस यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से लिख रखा है। रेफरेंस है these are the opening lines. देखिए आप एक तो ये था कि हाँ these lines have been taken, above lines have been taken, above passenger. आप इसको मतलब इससे भी स्टार्ट कर सकते हैं, these are the opening lines of Wordsworth famous poem. ये ओपनिंग लाइंस वर्ड्सवर्थ के famous poem that's name Tintern Abbey, Tintern Abbey से ली गई हैं। डैट्स फुल टाइटल is, जिनका फुल टाइटल है lines composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the banks of the river Wye during a tour. अच्छा इसके आगे ये भी ऐड कर सकती हैं, written sorry first pub firstly published in Lyrical Ballads in 1798, ये भी लिख सकते हैं। समझ में आया इतना? नेक्स्ट है आपका कॉन्टेक्स्ट। अब कॉन्टेक्स्ट में एक तरह से कंक्लूजन टाइप थीम लिखा जाता है। यहाँ पर देखिए full five years have passed, मतलब पूरे पाँच साल बीत गए हैं। पूरे पाँच साल बीतने का मतलब गर्मी की भी रातें बीत गई, सर्दी की भी रातें बीत गई। Since the poet paid the first visit to the Tintern Abbey, जब से, यहाँ सिंस का मतलब जब से लिया जाएगा, जब से पोएट ने इस टिंटर्न अवे को पहली बार जब विजिट किया था तब से और अब के बीच में पाँच, पाँच साल बीत गया है। He is standing on the banks of the river. अब ये जो है उस रिवर वाई, जो W I E Y river है, उसके किनारे बैठे हुए हैं। Sorry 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 standing means खड़े हुए हैं। And again hearing the sound of the water, और फिर से उस वाटर की साउंड को, पानी की कल कल करते हुए आवाज़ों को सुनते हैं। Coming down from the mountain springs, जो कि उस माउंटेन के टॉप से, उस माउंटेन की चोटी से मतलब नीचे की गिरते हैं, एक तरह से झरने के रूप में गिरती हैं। Its murmuring sound is very fascinating, और इसकी जो कलकल करती हुई आवाज़ें होती हैं, फैसिनेटिंग मतलब बहुत ज़्यादा लुभाने वाली होती हैं, आकर्षित करने वाली होती हैं। The river is a few miles above Tintern, और ये नदी जो है टिंटर्न अवे नामक प्लेस से कुछ दूर ये दूर है। तो ये चीज़ है। अब देखो ये जो कॉन्टेक्स्ट है कहीं ना कहीं इसी के बेस्ड पर है। वैसे, अ, सबसे अच्छा कॉन्टेक्स्ट ये होता है जो पैसेज या जो स्टेंजा, वैसे यहाँ स्टेंजा बोलेंगे क्योंकि पोएम है, ये जो स्टेंजा रहे इस स्टेंजा में से ही मतलब इसी के बेस्ड पर होना चाहिए। बाकी कुछ नहीं समझ में आ रहा तो पू-, पूरे पोएम को बेस बनाकर लिख सकते हैं। अब इसके बाद देखिए एक्सप्लेनेशन क्या है। He revisited the place on July thirteen seventeen ninety eight. इसने क्या किया था, तेरह जुलाई सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी को फिर से रिविजिट किया। तभी तो कह रहा पाँच साल बीत गए, पांच गर्मी की रातें, पांच सर्दी की रातें।
हाँ
और
ये इस तरह से मत बताइए आप हमको। ये है क्या?
अब यहाँ पर देखिए, it is composed after leaving Tintern not a line of it was. देखिए ये चीज़ जो है, जब टिंटर्न से वापस आए थे तो वापस आने के शाम के समय बैठकर ये कविता लिख दिए थे जो है, ये जो वर्ड्सवर्थ हैं। अब यहाँ पर क्या है देखिए, altered and not any part of it written down till I reached Bristol, writes the poet. Nowhere in the long poem does the poet mention Tintern Abbey, nor does he mention his return from Chepstow, the gross in ruins dwelling place of beggars, this rivers full of shipping carrying coal and timber etcetera. मतलब यहाँ पर केवल यही बता रहा है कि और ये किसी पोएम में टिंटर्न के बारे में चर्चा नहीं किए हैं। ये मतलब पर्सनली ये जो टिंटर्न अबे पोएम है ये पर्सनली इसी के बारे में है कि जैसे शाम को आए थे तो शाम को बैठकर यही लिख दिए थे। आगे देखो, contrast between summer and winter is to be noted. यहाँ पर समर और विंटर के बीच में जो डिफरेंसेज हैं इन सबको पूरा नोट किया गया है। Days of separation are composed to winters. यहाँ देखो ये जो, अ, सेपरेशन के डेज हैं ये विंटर्स, मतलब जब ये गए थे तो वहाँ कहीं ना कहीं, अ, स्प्रिंग और विंटर्स का मतलब बीच का सीजन था ना, तो बहुत ज़्यादा ही विंटर्स थी और नॉर्मल लोग ऐसे मतलब ऐसे ही समय जाते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा विंटर्स ही रहे ना तो बहुत ज़्यादा वो समर ही रहे। समर are हम्म, क्या हुआ?
वही ना। हाँ।
अब यहाँ पर फिर नेक्स्ट क्या है, the waters referred to here in line three is river Wye. यहाँ पर वाटर्स की जो बात कर रहे हैं लाइन थ्री में के कर रहे हैं, a great river of Wales, जो कि एक वेल्स की बहुत ज़्यादा ग्रेट रिवर। अब यहाँ वेल्स एक प्लेस है, मतलब वेल्स में एक रिवर है उसका नाम है वाई, तो इस वाई रिवर के वाटर की ये चर्चा करते हैं।
हाँ।
क्लियर है?
हम्म हम्म।
फिर यहाँ its upper banks are thinly steep. अब ये करें इसका जो ऊपर वाला पोर्शन है, मतलब ये जो टिंटर्न अभी ऊपर वाला पोर्शन एक हिली टाइप का पोर्शन है एंड वुडेड और जंगली टाइप का है, मतलब थोड़ा सा वहाँ पर फॉरेस्ट वगैरह हैं, ट्रीज वगैरह हैं। Wordsworth stood on those banks casting his glance over its water, और वर्ड्सवर्थ वहाँ पर बैठे हुए हैं, मतलब थोड़ा सा ऊँचे स्थान, और वाटर को देख रहे हैं, और वहीं से जो है ये मतलब अपने पाँच साल पहले की मेमोरी को याद कर रहे हैं, और वही कह रहे हैं कि पहले कैसा था अब कैसे हो गया। अब यहाँ फिर आ गया क्रिटिकल कमेंट। क्रिटिकल कमेंट में क्या है, थोड़ा सा अब यहाँ कमेंट मतलब थीम ही लिखने रहते हैं एक तरह से। Throughout the poem subjectiveness is clearly visible. यहाँ पर पूरे के पूरे पोएम में सब्जेक्टिवनेस, जैसे मैटर दो होता है, एक तो होता है सब्जेक्टिव, अरे सॉरी आप बीए में पढ़े होंगे, अ, होता है पोएट्री दो तरह का, एक होती है सब्जेक्टिव पोएट्री और एक होती है ऑब्जेक्टिव पोएट्री होती है।
हम्म,
तो ये पू-, अ, पूरी की पूरी पोएम जो है इसमें सब्जेक्टिवनेस दिखाई देता है। Where wherever the poet finds an opportunity, जहाँ पर पोएट को एक अपॉर्चुनिटी मिलती है, एक अवसर मिलता है, he talks about his sister and himself, और ये इस पोएम के थ्रू अपने बहन के बारे में और अपने खुद के बारे में बताते हैं। Poet's love for dear sister is abundantly manifest. यहाँ पर पोएट का जो अपनी सिस्टर के प्रति बहुत ज़्यादा लव है उसको भी मैनिफेस्ट किया गया है। नेक्स्ट है यहाँ पर, एक मिनट, ये थोड़ा सा और बचा है। हाँ, यहाँ पर क्या है देखिए, ये है, हाँ ये the poet is standing on the banks of the river Wye with his, with his sister Dorothy.
The poet.
Poet जो हैं वाई रिवर के पास में खड़े हुए हैं अपने सिस्टर डोरोथी के साथ में। He has been philosophy, philosophiking, philosophising addressing her sister. वो अपने सिस्टर को बहुत ज़्यादा फिलोसॉफिक टाइप मतलब बता रहे हैं, जैसे बातें कर रहे हैं, देखो कैसे क्या चेंजनेस होता है, मतलब समझा रहे हैं एक तरह से। इन द एंड और लास्ट में also imagining that one day even if he is far away from her, और लास्ट में कहते हैं कि इमेजिन करने के लिए भी कि one day even if he is far, एक दिन वो जो है, अ, उससे जो बहुत दूर हो जाते हैं, she will never forget his love of nature, और वो क्या होगी कि नेचर के उसके मतलब उसका लव जो कि नेचर के प्रति इतना ज़्यादा है वो कभी भूलेगी नहीं। The poet loves nature, poet nature से प्रेम करता है, not for its own self, खुद के लिए नहीं करता है, बट फॉर डोरोथी, बल्कि डोरोथी के लिए भी, क्योंकि इंसैनिटी की शिकार रहती थी, इसको थोड़ा पागलपन वाला, एज वेल साथ ही who is enjoying the nature along with him, और साथ ही इसी बहाने उसकी सिस्टर भी उसके साथ में नेचर का एंजॉय कर रही है। और इनको जो है, अ, लवर ऑफ नेचर भी कहा जाता है विलियम वर्ड्सवर्थ को।